नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel electric solution में। दोस्तों आज हमारे पास है हैवेल्स का 15 लीटर का गीजर, जो कि दोस्तों 5 स्टार के साथ आता है। काफ़ी अच्छी पावर सेविंग वाला गीजर है दोस्तों ये। और जो 16 एम्पियर की जो इसकी लीड आती है दोस्तों, बिल्कुल 1.5 mm 3 कोर की, और काफ़ी अच्छी क्वालिटी का गीजर है दोस्तों। जो इसकी जो बाहर की इसकी बॉडी है 5 स्टार के अंदर है दोस्तों, और इसका जो इलेक्ट्रिक कंज्यूम है वो भी बहुत ही ज़्यादा कम है। तो दोस्तों देख पा रहे हैं काफ़ी अच्छी क्वालिटी का और काफ़ी अच्छे मॉडल का गीजर है। और दोस्तों वैसे भी आपका जो कैबिनेट वाइज भी काफ़ी अच्छा गीजर है दोस्तों। और जो इसका जो मैं आपको बताता हूँ, जो इसका टैंक है वो भी ग्लास कोटेड है, जो कि कभी भी फ्लोराइड और जंग से ख़राब होने वाला नहीं है लाइफ टाइम। तो दोस्तों ये गीजर हमारे पास है, डेड है, कोई रेस्पॉन्स नहीं दे रहा है इसके लिए। तो आज मैं इसको घर पे ही ठीक करके और चेक करके आपको दिखाऊंगा। तो दोस्तों देख पा रहे हैं जो गीजर का जो बंद होने का कारण है वो भी मैं आपको बताऊंगा, आपकी जानकारी के लिए। देखिए मैं बता देता हूं आपको, ये हमारा टेस्टिंग बोर्ड है, इसके अंदर देखिए सप्लाई आ रही है। तो चलिए हम इसे चेक करेंगे और आपको दिखाएंगे। वीडियो पूरा देखें, ध्यान से देखें, और जिससे कि कोई जानकारी आपसे छूट ना जाए। चलिए गीजर का प्लग हमने लगा दिया है, ऑन कर दिया है। तो दोस्तों ये देखिए इसके अंदर कोई भी इंडिकेटर नहीं आ रहा है, मेंस या हीटिंग कोई भी नहीं आ रहा है, दोनों में से बिल्कुल डेड ही समझो इस गीजर को। तो दोस्तों डेड है, और इस डेड होने का मैं रीज़न भी आपको बताऊंगा किस कारण से डेड हुआ है। तो दोस्तों इसे चेक करने के लिए हमें गीजर का जो नीचे वाला पार्ट है ये पूरा हमें खोलना होगा। इसे खोलने के लिए मात्र हमें एक टेस्टर की ज़रूरत पड़ेगी। तो चलिए इसे हम नीचे से खोल लेते हैं। इसके चारों पेज खोलने के बाद में काफ़ी आसानी से इसका जो नीचे वाला कवर है निकल जाएगा, जिसके अंदर इसकी कंप्लीट वायरिंग और थर्मोस्टेट लगा हुआ है दोस्तों। ये देखिए, ये हटाने के बाद में दोस्तों हमने प्लग ऑन कर दिया है और टेस्टिंग लैंप से हम एक बार चेक करेंगे इसकी सप्लाई थर्मोस्टेट के ऊपर। दोस्तों बिल्कुल सप्लाई आ नहीं रही है। तो इसके बाद में दोस्तों हमें इसे जो थर्मोस्टेट है इसका उसे खोलना होगा। उससे पहले हमने स्विच को ऑफ कर दिया है और प्लग को हम निकाल देंगे। तो दोस्तों ये जो नॉब लगी हुई है, जो थर्मोस्टेट को जब हम टेम्परेचर कंट्रोल करते हैं यहाँ से इसको निकाल लेना है। इसके नीचे हमें दो पेच दिखाई देंगे, दोनों पेचों को खोल लेना है दोस्तों। ये देखिए दोनों पेच खोलने के बाद में बॉक्स से हमारा जो थर्मोस्टेट है अलग हो गया है और यहाँ से हमने सप्लाई को ऑन कर लेना है।
और जो हमारा टेस्टिंग लैंप है उसकी मदद से हम चेक करेंगे। फर्स्ट में हम मेन लीड पर चेक करेंगे। तो दोस्तों मेन लीड पर देखिए सप्लाई आ रही है और मेन लीड से जो ये हाई कट वाला जो हमारा थर्मोस्टेट है, दोनों थर्मोस्टेट एक जगह सेट कर रखे हैं, हाई कट और हमारा जो मैनुअल है उसको। तो दोस्तों बाईपास ये कर नहीं पा रहा है सप्लाई को, तो इसकी जानकारी के लिए आपको मैं बता देता हूँ। ये देखिए, ये यहाँ से हमने ऑन किया और इसमें ब्लैक कलर का एक छोटा सा पॉइंट होता है यहाँ पे, ये रीसेट बटन, इसको हमें प्रेस करना होगा। प्रेस करते ही हमारा बल्ब ग्लो कर जाएगा और गीजर भी हमारा ऑन हो जाएगा। तो दोस्तों ध्यान से देखिए, ये जो बीच में आपको दिखाई दे रहा है ब्लैक कलर का छोटा सा पॉइंट, हम टेस्टर की मदद से इसे प्रेस करेंगे। ये देखिए बिल्कुल रीसेट हो चुका है और गीजर हमारा ऑन हो चुका है दोस्तों। तो दोस्तों यदि आपके अच्छी क्वालिटी का गीजर है तो इस टाइप से आप उसे यहाँ पे चेक कर पाएंगे। यदि उसमें हाई कट वाला थर्मोस्टेट लगा हुआ है तो यहाँ पे आपको ये सेफ्टी पॉइंट मिल जाता है और यहाँ से आपकी जो एलिमेंट है वो ख़राब होने से बच जाता है। ये देखिए मेंस जो इंडिकेटर है आ चुका है इसका, मेंस और हीटिंग। मेंस का ग्रीन कलर का इंडिकेटर है तो वो आपको दिखाई दे नहीं रहा है दोस्तों, रोशनी के अंदर काफ़ी हल्का जल रहा है वो। तो चलिए थर्मोस्टेट को वापस से हमने सेट कर दिया है और इसे हम पैक कर लेंगे और नॉब को हमने इसके अंदर सेट कर दिया है। तो दोस्तों आपकी जानकारी के लिए मैं आपको बता देता हूँ, जो थर्मोस्टेट की नॉब है हमें बिल्कुल हाई पर नहीं रखनी है। बिल्कुल हाई पर रखने के बाद दोस्तों हमारी जो हाई कट होता है वही कट होता है और जो हमारा मैनुअल वाला जो थर्मोस्टेट है वो कट नहीं हो पाता है हाई पे करने के बाद। तो इसको हमेशा आप हाई पर कभी ना रखें, हाई से थोड़ा सा डाउन रखना है, लगभग 65 या 70 डिग्री के ऊपर टेम्परेचर आपका आ जाएगा और इससे आपका जो हाई कट है वो भी कभी हाई पे जाकर कट नहीं होगा और गीजर आपका बिल्कुल डेड नहीं होगा। तो दोस्तों सभी वायर को अंदर सेट करने के बाद में हम बॉक्स को वापस से बंद कर देंगे। वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छा लगा हो तो दोस्तों लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लें, क्योंकि इसी टाइप की वीडियो मैं आपके लिए लेकर आता रहता हूं। मैं हूं आपका दोस्त भारत जांगिड़, आपसे लेता हूं इजाज़त। मिलते हैं इसी टाइप की किसी नए वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।